हेलो फ्रेंट्स प्रेंट्स कैसी है आप लोग फ्रेंट्स आज जिस टॉपिक पे मैं बात करने जा रही हूं वह है करदे हो इसका मतलब आप कहीं बहु जादा तनाऊ वाली जिंदगी इस्ट््रेस्स पील grind कर रहे में और किसे इस इसे पहल कि अमसी खुआंघ या कहीं पर एक्तम से खाना बन कर देते हैं तो उनका जो बाडी सिस्टम है वो कहीं डिस्टर्ब होता चला जाता है मेंटल लेविल आपका अगर स्ट्रॉंग नहीं है तो उस पर मैं आप पर कांसलिंग भी कर सकती हूं आप मुझे मैसेज दीजिए और उसके साथ मैं आपको कुछ टिप्स बताती हूं जिससे आप अपने मेंटल लेविल को स्ट्रॉंग करिये पहले तो आप बिलकुल भी आपको पॉस्टिफ रहना बहुत जुरूरी है अपने मेंटल लेविल को स्ट्रॉंग करने के लिए सामने वाला आपको कुछ भी बोले बट आप में इतनी स्ट्रॉंगनेस होनी चाहिए कि वो आपकी अपनी बात आप पर हभी नहीं होने दे उसका ध्यान प्रक्ना है आप थर्ट यह है फ्रेंट्स कि आप किसी ऐसे चीज में मन लगाई है जो आपको बहुत पसंद है फ्रेंट्स क्योंकि हर प्यक्ति की एक अपनी कहीं ना कहीं एक च्वाइश होती है कि मुझे सिंगी करना था और मैं करने पाई अपने जवाने पर या मेरा यह शौक था मैं उस शौक को करने पाई तो फ्रेंट्स उस शौक को अपनी लाइफ में शामिल करें फिर उसके बाद जो है अगर आपको कोई गेम्स अच्छा लगता है फ्रेंट्स तो उस गेम्स को जरूर खेलिए घर के बाहर बल्कुल निकलिए बहुँ जरूरी है आप चार लोगों से बात करते हैं उनके साथ हमेशा रहिए क्योंकि वो आपका मेंटल लेवल स्ट्रॉंग करने में बहुत सपोर्ट करेंगे तो और उसके साथ आप योगा करिए ऐरोबिक करिए किसी भी तरीकी की ग्लासेज जोइन कर लिए अगर आपको पढ़ने का शौक है तो किसी भी एज में आप स्टैडिस कर सकते हैं उसके लावा आप छुट छुट जो बच्चे होते हैं उनके साथ खेलिए इंजुआई करिए लाइफ को और कोशिश ही करिए कि आप अपने लाइफ का एक रूटीन मेंटेन कर लिए जो कि मॉर्निंग से लेकर के नाइट तक हो जिसमें बहुत स खराब बोलिये ना खराब सुनिये और जो भी आपके पास है उसमें हमेशा खुश रहिए मस्त रहिए तो आप उसमें क्या होगा आपका जो तनाव होगा वह हमेशा जो है कम होता चला जाएगा उसके साथ आप जो है एक अच्छी नीन लेने की कोशिश करिए मैं काफी बा बहुत जल्दी निजात आपको मिल जाएगी आप नीम की दवा कुछ भी मत लीजे अगर आपको मेंटली है मतलब स्ट्रॉंग होना है तो आप चूटी चूटी चीजों को अपलाई करिये और अगर आपको बहुत सादा प्रॉबलम होती है तो उस कंडिशन में आप डॉक् अपनी चीजों को इंपूफ करने की कोशिश करिये जो आपके अकेला पन है उसको ख्थम करने के लिए अप फ्रेंड्शिप करिये औ दोस्ती करिये और।स्ति तरीके से आप इसे ।क उन्राव प्रॉटीन का रूटीन बनाए का अपको फ्रेश होगा है सब की बास सुनने की कोई जरवत नहीं होती है आप अपने उपर विश्वास करिए आप जो कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं बहुत अच्छा करेंगे और उसके एक्रडिंग आप चलिये ना कि आप लोगों की बास सुनिया समझे क्योंकि mental health एक ऐसी चीज़ होती है जिसमें इनसान का तनाव अकेला पन ये सब चीज़े जो है mental level पे आपको कई तर वीक करता चला जाएगा तो mental level को बढ़ाने के लिए आप इस सब चीज़ों को अपलाई करिए फिर्ट सो थैंक यू फिर्ट